ओम गणेशा। एकादशी के दिन अगर भगवान विष्णु के ऊपर, भगवान श्री कृष्ण के ऊपर या भगवान श्री राम या शालिग्राम शिला के ऊपर या मूल स्वरूप से कहूँ तो भगवान नारायण के ही सारे अवतार हैं, तो भगवान विष्णु के ऊपर या शालिग्राम शिला के ऊपर अगर आप यह चंदन का टीका लगाते हो या फिर यह पुष्प या बिल्वा पत्र आदि से अर्चन करते हो, इसका फल कथन करने में ब्रह्मा जी भी समर्थ नहीं है, ऐसा लिखा हुआ है। वो क्या है, आज इस विषय और वीडियो में आपको मैं श्रवण करवाऊंगा। अगर आप ऐसा कोई अर्चन या पूजा पाठ करते हो तो हमारे नंबर पर शेयर कर सकते हो, जैसे हर बार करते हो। अब वो है क्या, तो प्रबोधिनी एकादशी के दिन से लेकर पूर्णिमा तक के किसी भी दिन, लेकिन दो तिथियों का यहाँ पर उल्लेखन किया है। एक प्रबोधिनी एकादशी अर्थात देव उठनी एकादशी और दूसरा है बड़ी दीपावली के दिन। ये दोनों में से कोई भी एक तिथि के दिन कोई भी मनुष्य अगर भगवान के ऊपर केसर अगरू, जो अगरू होता है अष्टगंध में जिसका प्रयोग किया जाता है, वह केशरागरु कंकुर अर्थात केसर अगरू और जो पीला चंदन होता है वह, चाहे वो आप अष्टगंध के स्वरूप में चाहे तो ला सकते हो, लेकिन अगर घर पे ही केसर, अगरू, कर्पूर और पीला चंदन इन चारों को मिश्रित करके फिर वह चंदन घिस के या मिश्रित करके शालिग्राम जी को, भगवान विष्णु को टीका लगाते हो, तो यहाँ पर लिखा है कि उसके फल कथन को करने में मैं भी समर्थ नहीं हूँ, ब्रह्मा जी कहते हैं। फिर आगे क्या लिखा है कि इसी दिन इसी तिथियों में कोई भी मनुष्य जब भगवान विष्णु को विशेष फलों से, विशेष फूलों से, पुष्प से और फलों से अगर निवेदन करता है, पूजन करता है, तो क्या लिखा है, सभी पृथ्वी पर के समस्त तीर्थों में दान करने जितना फल प्राप्त होगा, उससे भी एक करोड़ गुना उसको अधिक फल प्राप्त होगा अगर कोई मनुष्य भगवान को इस प्रकार से टीका लगाएगा और टीका लगाने के बाद भगवान के हजार नामों से अगस्त्य के पुष्प, बिल्व के पत्र, तुलसी जी से, कदम्ब से, केतकी से, या मतलब जो भी आपको सुगंधित फूल फल प्राप्त हो उससे भगवान का अर्चन करेंगे। तो जैसे मैं आपको सरल स्टेप बता दूं, पहले भगवान को आप टीका आदि लगाइए जो मैंने कहा उस प्रकार से, फिर भगवान के ऊपर बिल्व पत्र से, चाहे तो बेलपत्र से एक हजार विष्णु सहस्त्र के जो नाम है, एक एक नाम बोल के एक एक बेलपत्र अर्पण कीजिए। वो उसके साथ लिखा है मालती के पुष्प, कदम्ब के पुष्प, तुलसी दल से या कमल से या फिर आम्र की मंजरी से, अर्थात आम्र की मंजरी से भी आप भगवान की पूजा कर सकते हो, दुर्वा से और शमी पत्रों से, चंपक के पुष्पों से। और यहाँ सबका जो है ना फल लिखा है कि जैसे लिखा है कि अगर कोई मनुष्य आम्र मंजरी से भगवान विष्णु को समर्पित करते हैं, हजार नामों का अर्चन करते हैं, तो उसको करोड़ों गौदान का फल मिलता है। जो कोई भी मनुष्य दुर्वा से, सिर्फ इन दो तिथियों की बात है, बाकी दिन, बा, बाकी के दिनों में नहीं, जो कोई भी मनुष्य इन दो तिथियों में दुर्वा से भगवान विष्णु सहस्त्र का अर्चन करते हैं तो शतगुण फल, अर्थात उसको सौ गुना फल प्राप्त होता है। जो कोई भी मनुष्य शमी के पत्रों से भगवान की पूजा करता है तो वह हम महाघोर नरकों से भी तैर जाता है। जो कोई भी मनुष्य कदम्ब पुष्पों से भगवान जनार्दन की अर्चना करता है तो चक्रपाणि विष्णु की कृपा से वह कभी यमलोक में जाएगा ही नहीं। जो कोई भी मनुष्य कदम्ब के पुष्पों से भगवान की पूजा करता है तो उसको सभी कुछ प्राप्त हो जाता है। जो कोई भी मनुष्य कमल भगवान को अर्पण करता है इन तिथियों में, कमल से अर्चना करता है, तुलसी से अर्चना करता है, तो वह हजारों करोड़ों वर्ष तक वैकुंठ में निवास करते हैं। ऐसा तो फल बहुत लिखा है। मूल मेरा सिर्फ कहने का तात्पर्य इतना ही है कि इन एकादशी के दिन या पूर्णिमा के दिन जो कोई भी मनुष्य भगवान को चंदन का टीका लगाता है, भगवान को इस तरह से जो भी आपको प्राप्य पत्र या जो पुष्प है वह हो, उनसे अर्चना करता है और उसके बाद भगवान के आगे अलग अलग फलों से भोग लगाता है, तो उनको क्या फल प्राप्त होता है वो मैंने आपको बताया। आपको जो भी प्राप्त हो आप उससे हरि के नाम से आप ये सारी सामग्री चढ़ाए, बाद में किसी पवित्र जगह पर आप इन्हें सारी सामग्री का विसर्जन कर सकते हो। जो फल अर्पण किए हैं भगवान को उसको प्रसाद के रूप में आप ग्रहण कर सकते हो और वह आप प्रबोधिनी एकादशी को भी कर सकते हो और देव दीपावली, बड़ी दीपावली के दिन भी यह कर सकते हो। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए karmkand by anand pathak मेरे साथ। ओम गणेश हर हर महादेव, जय सियाराम, जय भारत, जय हनुमान।